अबाई धनलिवास आखियो मेरे साथ बोलिये बारत मता की अरे भई लखी सराई वालो ऐसी आवाद नहीं चलेगी जराज जोर से बोलिये पटना तक आवाद जानी चाहिए उनको मालूम पढ़ना चाहिए लखी सराई में बाजपा वाले ही खटा हुए है मेरे साथ दोनों सभी लोग दोनों हाथ उड़ाएं 24 में सभी की सभी सिटे बाजपा को जिताने के संकल्प की मुठी भी जिये और पटन्डवाद से बोलिये बारत मता की मंच पर उपस्तित भारत्य जन्टा पार्टी के लोग प्रिया सदे सद्यक स्रिमान समराच चौदरी जी यही जिला जिनका मात्र भुमी है यही पैदा होने वाले हमारे नेता स्रिमान गिर्राज सिंग जी स्री अस्रीनी कुमार चौबे जी निट्यानन राय जी विजय कुमार सिना जी स्रिमान राजा मोहन सिंग जी श्री विनोज चावडे जी स्री चुनिल ओजा जी शुशिल कुमार मोदी जी रुतुराज सिना जी चार किशोर पसाज जी बेहन रेनु देवी जी श्री नागेंद्र जी भिकुबाई श्री मंगल पांडे श्री संजय मयूक और मंच पर उपस्तित सभी विजायक महोदाए शांसद महोदाए और आज मुंगेर की इस विशाल जनसभा में ऐसे हवामान के बीच में भी बारिश के बीच में भी आये हुए प्यारे भाईयों बेनों माता हो और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार मित्रों मैं पटना उत्रा तब मुझे बताया गया कि बारिश और आधी है मुंगेर नहीं जा पाएंगे मगर ये अत्रोग दाम के बाबा भोले बाबा की कृपा है कि बारिश और आधी के बाउजोज आप लोगों के दर्शन मुझे प्राप्तो रहे हैं आप लोगों के सामने में उपस्तिश माताओ भाईयो बेनो ये बिहार हमेशा बदलाव और कांती की भूमी रहा है और इसी बिहार ने हमेशा ब्रस्ताचार के खिलाप एक आवाज बुलंद की आज ये जन्सबा जो है भारतिय जन्ता पार्टी के एक राश्तिय कारेकरम जन्सम पर कारेकरम का एक हिस्टा है देश के प्रदान मंत्री मोदी जी के चासन के नौ साल समाफ्स हो गए देश की जन्ता का जन्यवाज करने के लिए देश बर में भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता हां लोग सबा में गए है और इसी के तहट मैं आज मुंगेर वालों को दो हाथ जोड़कर प्रणाम करकर दन्यवाज करने आया हूं क्योंकि यह दिहार की जन्ता है जिसमें 2004 में मोदी जी को 31 सिटे दी और 19 में 53 परसंट बॉट के साथ 49 सिटे दी अब समय आ गया है कि एक दो सिटो का जो कमी रह जाता है उसको भी पूरा करना है 14 में आपने जिताया 19 में आपने जिताया अब 24 में सभी की सभी सिटे कमल के निशान को देने का काम करिए माताओ भाईयो बेनो आपके अशिर्वात से मोदी जी 9 साल तक देश के प्रदान मंत्री बने और इस 9 साल में धेर सारे काम मोदी जी ने देश के लिए किये हैं अभी अभी पल्टू बाबू निशिस कुमार जी पूठ रहे थे कि 9 साल में क्या किया अरे निशिस बाबो जिनके साथ इतना बैठे हो जिनके कारण मुख्य मंत्री बने जरातो लिहाज रखो नौ साल में बेश बर में धेर सारे काम मोदी जी ने किये हैं मित्र मोदी जी के 9 साल गरिप कल्यार के 9 साल है मोदी जी के 9 साल भारत गवरों के 9 साल है मोदी जी के 9 साल भारत उसकर्ष में 9 साल है और मोडी जी के नौ साल का सासन भारत की शुरक्षा के नौ साल का सासन है मितिस बाबो आज अगर सुनना चाते हो तो मैं पुरा हिसाब देने आया हूँ मित्रो मोडी जी ने ये नौ साल में इस देश के सक्तर करोड गरीबों के लिए देश सारे काम किये हैं आजादी से अप्चत बेश के किसी प्यदान मंत्री ने बेश के किसानों के बैंक एकाउंट में शे हजार रुप्या हर साल डालने का काम नहीं किया किसान संद्मान निधी के तहर बेश के करोडों किसान और मेरे बिहार के किसानों को अठारा हजार करोड रुप्या हीदा बैंक एकाउंट में डालने का काम नरेंडर मोडी सरकाने किया है जल जीवन मिशन के तहर गरीब के गर में नल से जल पहुचाना देश बढ़के 35 करोड गरीब जन्ता के घर में आजादी के सक्तर साल के बाद देश के किसी प्रदान मंत्री ने जल पहुचाने का संकल लिया बिहार के एक करोड साथ लाग लोगों के घर में एक करोड साथ लाग घरों में कनेक्शन देने का काम एक भार्टिय जन्ता पार्टी के नेता नरेंडर मोडी जिने किया है करोड गरीवों को पांच लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा पांच लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा नरेंडर मोडी सरकार दे रही है अपने बिहार में बैट जाओ बैट जाओ बैट जाओ अपने बिहार में 55 लाग लाग भार्थियों को पांच लाग तक का स्वास्त का कोई भी सवाल हो नरेंडर मोडी सरकार दे रही है अकेले बिहार में सवा करोड मताओ को एक करोड तीस लाख मताओ को घर में स्वासाले बोना कर दिया एक करोड अस्ती लाख लोगों को दाइस साल से मुप्तु में अनाज भेजने का काम ये नरेंडर मोडी सरकार कर रही है और 37 लाख 37 लाख लोगों को घर बना कर देने का काम नरेंडर मोडी जी ने किया है मितिश वाबू हमारा इसाब पूठे हो मैंने तो कहा बिहार के गरीबों के लिए हमने क्या किया आपने कहा था कि खाते तो खोले बौनी करा दो बौनी नहीं गरीब के घर में भेजने का काम हमारे नरेंडर मोडी जीने किया है मित्रो ये नौ साल भारत के गवरों के नौ साल रहे हैं, मोदी जी के साशन में, वीश्व भर में, मोदी जी जहां जहां जाते हैं, अमरिका जाए, इंगलांड जाए, फ्रांस जाए, इजीप्त जाए, जहां जाते हैं, मोदी, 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 मोदी के नारे ल और मित्रों अभी अभी अमरिका गए थे इसके पहले जी शेवन की डेठक में गए कोई राष्ट्राद्यक्षिन का एपोइंट मांग रहा है कोई उनका हस्तात्सर मांग रहा है और कोई-कोई पैर शुकर उनका आशिर्वाद मांग रहा है यह मोदी जी का जो सन्मान पूरी दुनिया में हो रहा है वो मोदी जी का सन्मान नहीं है वो भार्तिय जनता पार्टी का सन्मान नहीं है मोदी जी का जो सन्मान हो रहा है यह मुंगेर वालो आपका बिहार की जनता का और 130 करोड भार्तियों का सन्मान है जो नरेंद्र मोदी जी को मिल रहा है मोदी जी ने दुनिया में भारत को गवरोव दिनान का काम किया है नरेंद्र मोदी जी ने ए नो वर्ष के अंदर भारत को सुरक्षीश करने का काम किया है मुझे बताओ मुंगेर वालो पहले जब कब भी पाक प्रेरित आतंक वादियों के हमले होते थे इस्टोनिया मनमोहन की सरकार कोई जवाब नहीं देती थी मौनी बाबा शुप भोकर दिनली बैठ जाते थे मोदी जी प्रदान मंत्री बने उरी और पुल्वामा में हमला किया पाकिस्तान वालों को लगाई इस बार भी कुछ नहीं होगा वो भूल गए कि कॉंग्रेस की सरकार नहीं है यूपी ये सरकार नहीं है ये भार्तिय जन्ता पार्टी की सरकार है दसी दिन में मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में गुपकर आतंक वादियों का सफाया बूलाने का काम मुझे बताओ मुंगेरवालों एक कश्मीर जो है हमारा है या नहीं है अरे जोर से बोलो है या नहीं है जारा किन को सक्तर हटनी चाहिए या नहीं हटनी चाहिए एक कॉंग्रेस जदयू आर्जेडी मम्ता बी एंके सभी लोग सत्तर सत्तर साल से जारा तिन सो सत्तर को बच्चे की तरथ घोधी में खिलाते बिहार वालो आपने मोदी जी को दूसरी बार प्रदान मंत्री बनाया मोदी जी ने पांच अगस 2019 को जारा तिन सो सत्तर को उखाड़ कर खैंग लिया और कश्वीर हमें इसा के लिए भारत माता का मुगुट मनी बन गाए यह सारे लोग संसत में इखटा होकर काउ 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 करते पूरी जमात और कहते थे जारा तिन सत्तर हटाओगे तो खून की नदिया बैजाएगी अरे राहूल बाबा खून की नदिया छोड़ो किसी की कंकर चलाने की हिमत नहीं हुए है कंकर चलाने की नरेंद्र मोदी जी ने ये नौ साल के अंदर देश को सुरत्षीत करने का काम किया है माताओ भाईयो बेनों मोदी जी ने ये नौ साल के अंदर देश को जिक्षीत करने का काम किया है और मैं आज मुंगेर में आया हूँ तब मैं इतना कहना चाहता हूँ कि मरेंद्र मोडी जी ने समगर देश को देश सारे इंट्रास्ट्रक्चर के काम दिये और बिहार को भी देश सारे काम दिये हैं मुंगेर से बेगु सराई तक रेल सड़क को डबल करने का काम और पूल के निर्मान का काम नरेंद्र मोडी सरकार ने किया लखी सराई वालो जरा जोर से ताली बजाना मुंगेर में एंजिनिरिंग कॉलेज साफित करने का काम नरेंद्र मोडी सरकार ने किया मुंगेर में मेडिकल कॉलेज बनाने का काम नरेंद्र मोडी जी ने किया इसके साथ साथ रोडवेज के लिए दीन लाज करोड के तेरा तेरा ग्रिन फिल्ड एक्सप्रेस वे नरेंद्र मोडी जी ने दिये है 45,000 करोड उप्या भारत माला के तहेद दिया 28,500 करोड उप्या बिहार और जारखन के एक्सप्रेस वे के लिए दिया 6,800 करोड की लागत से गंगा पर पूल और सड़क उन्नयन को मंजूरी ली 3,400 करोड की लागत से राश्य राजमार्क की परियोदना ये लागू की लगबग लगबग 230 करोड लंबा असाम दर्बंगा एक्सपेस वे बी चलाया मदूवनी पदान मंत्री सड़क योदना 175 करोड की बनी डेलवेज में 13,400 करोड उपेसे पटना में मेक्रो का काम शुरू किया सुपोल अरर्या 90 किलोमेटर 1600 करोड और 1226 करोड रेलवेज ट्रेक का पचासी नए ओवर विजो के साथ इलेक्रिफिकेशन विज्जूती करन करने का काम ये नरेंद्र मोधी जर्का ने किया दर्भंगा में उडान योदना से दर्भंगा को जोड़ा और शीवर जन्पद में केंद्रिय विद्याले, नवदय विद्याले डिगरी कॉलेज, जन्जारपूर में मेडिकल और एंजिनरिंग कॉलेज, भीर कुवर सिंग महा विद्याले, बक्षर में गवर्मेंट एंजिनरिंग कॉलेज, कोशी नदी पर 130 मेगावट की जल विद्य परियोदना नरेंद्र मोदी जी ने दी है 1360 मेगावर्ट की समतावाला एंटी पीजी का बक्षर के चौशा में एक पावर प्लांट बनाने का काम चालू हुआ है और मदेवपुरा में मचली चारा मिल भी चापिश करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है मैं आज यहां निटीश बाबू को पूछना चाहता हूं निटीश बाबू आपने क्या किया इसका हिसाब दिजे बिहार वालो मुझे एक बात कहीं जो आदमी जो नेता हर बार घर बदले इस पर पिश्वास कर सकते हैं क्या जोर से बोलिये कर सकते हैं क्या ऐसे व्यक्ति के हाथ में भीयार सोपना चाहिए क्या मित्रों उनको भी मालूम है इसलिए आज कॉंग्रेस के घर पर जाकर चौकट पर बैठे हैं फिर से देश के प्रदान मंत्री बनने के लिए उनको प्रदान मंत्री बदान मंत्री कुछ नहीं बनना है सामखा लालू जी को इस आयू में वो द्बूर्ख बना रहे हैं निटीज बाबू यहीं रहना चाहते हैं मुख्य मंत्री रहना चाहते हैं और इसी बहाने सारे भाजपाल रोज्यों को इखर्टा किया अभी एक बहुत बड़ा फोटो मैंने देखा और बहुत बड़ा फोटो देखकर मुझे आश्चर हुआ उन्होंने कहां 20 पार्टिया आई है 20 से ज्यादा पार्टिया इखटा होगी वह बात तो सही है 20 से ज्यादा पार्टिया इखटा कर ली निटीज बाबो मगर यह 20 पार्टिया है कौन यह 20 पार्टिया वो है जिनोंने 2004 से 2014 में 20 लाग करोड उपे का गपला गोटाला और प् बिहार की भूमी कि बिहार की भूमी जई प्रकास की भूमी है जहां से ब्रस्टाचार के खिला पांदोलन चुरू हुआ था निटीज वावू आपको सर मानी चाहिए बीस लाग करोड के गपले गोटाले ब्रसाचार करने वाले कॉंग्रेस लालू परसाद यादव और अर्विन के ब्रिवाल के साथ बैठ कर आप सक्ता हठियाने का प्रयाज करें मुझे बताओ लखी सराई वालो मुंगेर वालो मुझे बताओ जो आदमी चत्ता के लिए सारे सिद्धान्तों को छोड़ दे इसका भरोसा कर सकते है क्या जोर से बोलिये कर सकते है क्या अरे मिटिस बाबू आपकी तो राजमिटिक पैदाए थी ब्रश्राचार का और लालू का विरोज करकर शुरू ही आपके राजमिटिक की चुरूआत इंदिरा गांडी के ब्रश्राचार की खिलापत से हुई और आप मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के चारा धोटाले का जिरोज करकर बन गए अब मैं पुछना चाहता हूँ किस मूँ से आप कॉंग्रेस पार्टी और लालू प्रसाद यादव के साथ बैठ कर मुंगेर और लपी सराई की जन्ता के सामने आएंगे आपको जवाब देना है और मित्रों एक कॉंग्रेस पार्टी भी अजीब प्रकार की पार्टी राजनीची में कोल्डी नेटा को पहली बार लॉंच किया जाता है हम तो ऐसी पार्टी से आते हैं जहां नेटा का लॉंचिंग नहीं होता जनता ही नेटा को लॉंच कर देख लिए मगर कॉंग्रेस हर साल 20 साल से कितने साल से जब जोर से बोलो 20 साल से कितने साल से 20 साल से राहूल बाबा का लॉंटिंग कर रही मगर यह लॉंटिंग नहीं होते हैं इस पार भी कॉंग्रेस ने पटना में राहूल बाबा का लॉंटिंग का एक जिफल प्रयास किया है मैं आप सभी को जो लोग वहां बैठे थे उनको बताना चाहता हूँ बिहार की जन्ता कभी प्रस्टाचारियों के साथ नहीं रहते हैं मित्रो मुझे बताओ देश के अगले प्रदान मंत्री अगले प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी भार्टी जन्ता पाटी की और से सभी की सभी सिटे नरेंद्र मोधी जी को देगो दोगे क्या जरा जोर से बोलो दोगे क्या बिहार को एक जंगल राज पे फिर से मुक्त कराओगे क्या एक ब्रस्टाचार करने वालों को मुझे जवाब दोगे क्या मित्रो मैं फिर से एक बार कहना चाहता हूँ जो लोग सक्ता के लिए लालू और कॉंग्रेस के साथ जा रहे हैं उनी के कारण गुंदाराज, बालू माफिया, शराब माफिया और हट्यारों के जखिरे बिहार के अंदर आ है बिहार की कानून और विरस्ता की परिस्तिजी, दीन, प्रतिदीन, चर्मराटी जा रहे है और दूसरी और मोदी जी के नेत्रुत में एंडी ये फिर से एक बार एक जूट होकर जनता के साम में आ रहा है दोजार सौबीस में बिहार की जनता को ताई करना है कि 20 बार फेल लॉंटिंग करने वाले राहुल बाबा चाहिए या नरेंद्र मोदी जी चाहिए मुझे बताओ 20 बार फेल लॉंटिंग करने वाले राहुल बाबा चाहिए या नरेंद्र मोदी जी चाहिए जोर से बोलो कौन प्रदान मंत्री बनेगा माता ओ भाई ओ बेनो आज इसने ख़ड़ा मोसमने आप सभी लोग यहां आए हैं मुझे तो आशा भी नहीं थी मैं आपके दर्शन कर पाऊंगा मगर इस्वर की कुपा हो गई और आज यहां से जाकर मैं भी असोग दाम के दर्शन करूंगा मगर आज लखी सराय में लखी सराय और मुंगेर वालों को एक संकल्प लेना है कि जिनोंने दल बदल करा है विश्वास गात किया है और द्रश्चाचारियों के साथ बैठे हैं उनको दंड देने का काम सबसे पहले मुंगेर लोग सभाने करना है लखी सराय वारा में करना है कमल के निशान पर बटन दबाओगे 24 और 25 में बाजपा एंडिये की सरकार बनाओगे 24 में मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनौं हाथ सभी स्ट्पिस इसने के संकल्प की मुठी भी ये और जोर शों लिए बाराइट मता की बाराइट मता की बाराइट मता की वनन दे वन ये वन दे वन दे वन दे झाल